एम बनाएंगे भिंडी का रायता तो मैंने एक कटोरी भिंडी का रायता बनाने के लिए दो मेडियम साइज की भिंडी ली है यह देखिए मैंने इस तरीके से सिलाइस में काट लिया है पतला पतला काता है मैं ने अच लिए आपके करते हैं यह हम गैस ओं कर लेते हैं एफमें डालेंगे थोड़ासा ओल जो यह देखिए मैंने इसमें थोड़ासा ओव डालया है जब यह प्रोल गरम हो जाएगा तो हम इसमें इसी भिणिको जो amazing तब तक हम अपनी दूसरी प्रोसिस कर लेते हैं अपना दही हम तयार कर लेते हैं ये दही रेडी करने के लिए रायता के लिए ये मैंने भूंजा हुआ जीरा पाउडर लिया है हाप टी स्पूल इस चौथाई चमच काला नमक और ये चौथाई चमच जो हमने घर में अपनी चटनी वनाई थी सूखी चटनी वह ले रही हूं मैं इस सारी चीज़े इसमें डालने के बाद इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे ये देखिए मैंने मिक्स कर लिया है आप नमक अमक अपने टेस्ट के कोडिंग ही लें तब तक देखिए ये मेरा ओल वह दूब खुका है अब हम इसमें डालेंगे ये बिंडी ये फिन जामें डालेंगे अ कुंकि तेल भुले निकाल लेते हैं यह देखिए मेरी बिंडी फिराई हो रही है ये ये देकिए मेरी फ्राइब हो गई है यह कि इकदम क्रिस्पी हो जाती है यह देखिए हमारा दही पहले से ही रेडी है यह जटपड बनके रेडी हो जाता है भिंडी का रायता है अब हम यह बिंडी को जो क्रिस्पी मैंने तयार की है इसे गून के अब हम इसमें डालेंगे यह देखिए अब हम इसे अच्छी से मिक्स कर लेंगे तो लीजिए जटपट बनके रेडी है भिंडी कर आयता आप भी ट्राई करें और कमेंट बॉक्स में लिखके मुझे बताएं कि आपको यह भिंडी कर आयता कैसा लगा